दोस्तों, काफ़ी दिनों से खबरें आ रही थी Realme GT Master Edition phone से रिलेटेड, काफ़ी दिनों से बातें चल रही इस फ़ोन के बारे में। तो फाइनली आज कंपनी ने officially Realme GT Master Edition को लॉन्च कर दिया है। Basically GT Master Edition series में आपको दो फ़ोन देखने को मिलता है, एक है Realme GT Master Edition और दूसरा है Realme GT Master Explorer Edition। ऐसे ये दो फ़ोन लॉन्च किए गए हैं। इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों ही फ़ोन्स के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ, इनकी क्या प्राइस रखी गई। अगर आप भी गेमिंग वगैरह करते हो तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये फ़ोन आपके बजट सेगमेंट के अंदर में फिट हो जाए। तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ पता चलने वाला है इन दोनों ही फ़ोन्स के बारे में। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम Realme GT Master Edition phone के फुल स्पेसिफिकेशन से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें मिलती है 6.4 इंच की full HD plus super AMOLED display मिलती है और इसमें आपको 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिलता है, 1000 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, 100% D C I P three colour gamut भी मिलता है, 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, पंच होल कटआउट है टॉप लेफ्ट कॉर्नर में जहां पर सेल्फी कैमरा लगा हुआ है, तीन बेजल्स हैं। तो ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी अच्छी आपको मिलती है Realme GT Master Edition की। गेमिंग वगैरह का एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ आपका होने वाला है। और जो प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है वह है Qualcomm Snapdragon 778G chipset वाला प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है। जो सबसे हाई वेरिएंट है इसमें एट जी बी की रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। इसके साथ में एंड्रॉइड 11 के साथ में आपको Realme UI out of the box देखने को मिल जाती है। कैमरा की अगर बात हो तो Realme GT Master Edition में रियर साइड में ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। बड़ी बड़ी कैमरा हाउसिंग आपको यहाँ पर तीनों कैमरे के दिख जाती हैं। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर इसमें देखने को मिलता है। और जो फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है दोस्तों, काफ़ी अच्छा कैमरा है, सोनी I M X six fifteen sensor के साथ में आता है। तो फ्रंट कैमरा से आप काफ़ी अच्छी फोटोज़ और वीडियो चैट कर सकते हो। बैटरी की अगर बात हो तो Realme GT Master Edition में 4300 mAh की बैटरी मिलती है और इसके साथ में 65 वाट का आपको फास्ट चार्जर भी मिल जाता है, जो इस फोन को काफ़ी कम टाइम के अंदर में फुल्ली चार्ज कर सकता है। कनेक्टिविटी फीचर्स की अगर बात करें तो GT Master Edition में आपको 5G, 4G LTE का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई, ब्लूटूथ 5.2, NFC और इसमें दोस्तों आपको USB type C port मिलता है चार्जिंग और डेटा ट्रांसफर के लिए। तो दोस्तों ये फीचर्स हैं Realme GT Master Edition के। अब बात करते हैं Realme GT Master Explorer Edition के। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, थोड़े बहुत चेंजेस किए गए, उनके बारे में मैं आपको बहुत ही जल्दी बता देता हूँ, क्विकली बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जो Realme GT Master Explorer Edition है इसमें आपको दोस्तों डिस्प्ले वाइज थोड़ा सा फ़र्क दिख जाएगा। 6.5 इंच की यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले वही देखने को मिल जाती है जैसे आपको GT Master Edition में डिस्प्ले मिलती है, पर इसके डिस्प्ले साइज 1 इंच थोड़ा बड़ा होने वाला है। इसमें जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है वो Qualcomm Snapdragon 870 का प्रोसेसर यूज़ किया गया है। तो प्रोसेसर अगर आप देखोगे तो मास्टर एडिशन से थोड़ा सा अच्छा प्रोसेसर यहाँ पर मिल जाता है। और इसकी दोस्तों आपको इसमें जो है थ्री डी वेगन लेदर वगैरह देखने को मिल जाता है बैक साइड में जो उसकी बॉडी है, तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा लुक एंड फील में आपको मिलने वाला है। और कैमरे में भी यहाँ पर चेंज किया गया है। Realme GT Master Explorer Edition में रियर साइड में ट्रिपल कैमरे का ही सेटअप आपको देखने को मिलेगा, पर प्राइमरी कैमरा इसमें 50 मेगापिक्सल का है, Sony I M X seven double six sensor के साथ में 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलता है। और इसमें भी आपको फ्रंट में सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का कैमरा ही दिया गया है, जो आपको Realme GT Master Edition में देखने को मिलता है। यहाँ पर बैटरी कैपेसिटी भी थोड़ी सी इंप्रूव की गई है, तो Realme GT Master Explorer Edition में 4500 mAh की बैटरी मिलती है और ये भी फ़ोन जो है 65 वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी और सारे फीचर्स बिल्कुल सेम ही होने वाले हैं जैसे आपको Realme GT Master Edition में देखने को मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में आपको यही सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। अब फाइनली बात करते हैं भाई इनके प्राइसिंग वगैरह के बारे में। तो फिलहाल दोस्तों Realme GT Master Edition और Realme GT Master Explorer Edition दोनों के दोनों फ़ोन अभी चाइना में लॉन्च हुए हैं। और अगर बात करें इनके प्राइस की तो Realme GT Master Edition की स्टार्टिंग है दोस्तों twenty seven thousand five hundred rupees के आसपास, उसमें आपको eight G B plus two fifty six G B वाला वेरिएंट देखने को मिलता है। और वहीं पर दोस्तों जो Realme GT Master Explorer Edition है इसका दोस्तों आपको eight G B plus two fifty six G B वाला वेरिएंट की प्राइस है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। तो अगर आप देखते हो तो प्राइस के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स इन फोन्स में देखने को मिलते हैं। अगर बात करें भाई इसके इंडिया लॉन्च वगैरह की तो फिलहाल अभी तक ऑफिशियली कोई अपडेट नहीं है, पर काफ़ी सारे सोर्सेस ये बता रहे हैं कि जुलाई एंड तक या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक तक हो सकता है कि Realme GT Master Edition India में लॉन्च हो जाए। फिलहाल दोस्तों अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है कंपनी की तरफ से। अगर फ्यूचर में कुछ अपडेट आता है इस फोन के बारे में तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करने वाला हूँ। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि छोटा सा अपडेट आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करो कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।